नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं कल के दूसरे मुकाबले के बारे में, आ, मतलब ट्वेंटी एथ मुकाबले के बारे में आईपीएल 2021 के, जो कि खेला जाएगा दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स के बीच। तो दोस्तों वापस बता दूं आपको कि जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको कि आज डबल हेडर खेला जाने वाला है दोस्तों। पहला मैच जो है आरसीबी वर्सेस सीएसके का, उसका भी वीडियो आपको ज़रूर मिल जाएगा चैनल पे, ऑलरेडी अपलोड हो चुका है दोस्तों, तो ज़रूर देख लीजिए, उसके भी प्रेडिक्शन अच्छे जाने वाले ऑफकोर्स। तो दोस्तों ये है दूसरा मैच आज का, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस डीसी में, मतलब दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा दोस्तों, जो कि आज शाम को खेला जाएगा ऑफकोर्स। तो ठीक है दोस्तों, इस मुकाबले के बारे में बात करेंगे, जानेंगे इसके वेन्यू के बारे में, हेड टू हेड देखेंगे दोस्तों, पिच रिपोर्ट देखेंगे, ज़रूर टीम न्यूज़ बताऊंगा आपको, टीम परफॉर्मेंसेस दोनों का कंपेयर कर लेंगे दोस्तों, अभी तक आईपीएल में कैसा रहा है दोनों का, मतलब आईपीएल 2021 में कैसा रहा है दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस अब तक। प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात करेंगे दोस्तों, ज़रूर क्या चेंजेस हो सकते हैं वो मैं आपको ज़रूर यहाँ पे दिखाऊंगा। हॉट पिक्स देख लेंगे और हाई परफॉर्मेंस ज़रूर देखेंगे दोस्तों, मतलब जो मैच विनर साबित हुए दोनों टीम्स के लिए उनकी भी ज़रूर बात कर लेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले बता दूं दोस्तों, जैसे कि रोज़ बता दूं, अगर चैनल ने सब्सक्राइब नहीं किया आपको, मेरे आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। और एक चीज़, Telegram का चैनल बन चुका है दोस्तों, अगर रन टाइम अपडेट चाहिए तो Telegram का चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं वेन्यू से। तो सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में, जो कि है M A Chidambaram stadium Chennai. जी हाँ, वानखेड़े और चेन्नई दोनों में ही अभी तक मैच हो रहे हैं आज अभी तक। तो ये मुकाबला जो है चेन्नई में खेला जाएगा। अगर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो चेन्नई का सरफेस आपको पता ही है, ट्रिकी सरफेस है दोस्तों, ज़्यादा स्कोर नहीं होता है क्योंकि बॉल सही से बैट पे नहीं आती है दोस्तों। बट अगर प्लेयर्स लाइक एबीडी मैक्सवेल आपकी बात कर रहे होंगे तो ज़रूर उनके लिए पिच का फ़र्क नहीं पड़ता, जो कि इस मैच में शामिल नहीं है दोस्तों, इस वजह से उनकी बात करना बेकार है इसके लिए। तो ट्रिकी है दोस्तों, जो पिच है वो बॉलिंग को ज़्यादा साथ दे सकता है, वेरिएशंस के लिए बहुत अच्छा पिच है। थोड़ा बहुत अगर पहली विनिंग रहे, मैं पहली विनिंग में जो गेंदबाजी करेगी टीम, उनके स्पिनर्स को सपोर्ट मिल सकता है। तो इसी वजह से मेरे ख्याल से ज़्यादा बॉलर्स को मैं शामिल नहीं करना चाहूँगा, वापस ऑलराउंडर्स ज़्यादा शामिल करूँगा, बैट्समैन रखूँगा और ऑफकोर्स बॉलर्स जो तीन रखने हैं उतने ही रखूँगा। तो ऑफकोर्स हम वो टीम देख लेंगे आ, हमारे dream11 वाले सेक्शन में, dream11 का जो विनिंग टीम बनाएंगे उसमें ज़रूर मैं आपको दिखा दूंगा। तो ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड की बात करते हैं। हेड टू हेड मतलब SRH versus DC, Sunrisers Hyderabad versus Delhi Capitals, दोनों ने एक दूसरे के अगेंस्ट कैसा परफॉर्म किया है। तो अभी तक दोनों ने एक दूसरे के सामने अठारह मैचेस खेले, आप यहाँ पे देख सकते हैं अठारह मैचेस खेले, जिसमें से सनराइजर्स हैदराबाद ग्यारह बार जीता है, तो वही दिल्ली कैपिटल्स सिर्फ सात बार जीत पाई है। तो मतलब अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए तो सनराइजर्स हैदराबाद काफ़ी अच्छे आगे चल रही है दोस्तों।
दिल्ली कैपिटल से, क्योंकि हैदराबाद 11 और दिल्ली 7। बट अगर इस साल का परफॉर्मेंस देखा जाए तो दिल्ली काफ़ी आगे है सनराइजर्स से। तो चलिए बात करते हैं उसके बारे में, मतलब टीम परफॉर्मेंस इन आईपीएल 2021। तो दोनों टीम्स का परफॉर्मेंस हम कंपेयर करेंगे ज़रूर। अगर दिल्ली की बात करें सबसे पहले तो विन लॉस विन विन, मतलब अभी तक चार मुकाबले खेले, तीन मुकाबले जीते हैं, जिसमें से सिर्फ एक मुकाबले में उनको हार मिली है। तो चार में से तीन विन और एक लॉस, काफ़ी अच्छा है दोस्तों। और अगर बात की जाए सनराइजर्स हैदराबाद की, तो इन्होंने भी चार मुकाबले खेले ज़रूर, बट तीन में हार मिली है और एक में ही जीत मिली है, जो कि उनको लास्ट मैच में ही मिली थी। तो तो देखा जाए कि दिल्ली तीन जीत के आई है, जबकि सनराइजर्स तीन हार के आई है। तो दिल्ली को एक हार मिली है, सनराइजर्स को सिर्फ एक जीत मिली है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखा जाए तो डीसी काफ़ी आगे चल रहा है। और अगर टीम परफॉर्मेंस भी देखा जाए तो दिल्ली बैटिंग बॉलिंग दोनों में ज़्यादा बेटर कर रही है दोस्तों। सनराइजर्स का देखा जाए तो बैटिंग में सिर्फ वार्नर हुए या फिर बेरिस्टो हुए, यही आगे आ रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं, ज़्यादा बाकी लोगों से, बाकी प्लेयर्स से उनको साथ नहीं मिल रही है। बट दिल्ली काफ़ी अच्छी टीम लग रही है दोस्तों इस साल। तो देखते हैं शायद से कल दिल्ली का पलड़ा भारी हो। तो चलिए टीम न्यूज़ की बात करते हैं। अभी जो एक न्यूज़ मिली है दोस्तों मुझे कि जो नटराजन है सनराइजर्स के यॉर्कर स्पेशलिस्ट जो कहे जाते हैं, टी नटराजन, वो रूल्ड आउट हो गए आईपीएल 2021 से, क्योंकि इंजर्ड हो गए थे दोस्तों। इसी वजह से पिछले एक दो मैचेस में खेलने नहीं मिला उनको, और इंजरी थोड़ी ज़्यादा सीरियस है लग रही है, क्योंकि आगे भी देखिए दोस्तों हमारा टू जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आ रहा है, तो इसी वजह से टीम चाहती है कि ज़्यादा उनका इंजरी सीरियस है तो बढ़े ना, इस वजह से अभी मोस्ट प्रोबेबली वो आईपीएल 2021 से रूल्ड आउट हो चुके हैं, उनको किसी भी मैच में आगे शामिल नहीं किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये रही टीम न्यूज़ की बात, जो कि सनराइजर्स के लिए ऑफकोर्स अच्छी न्यूज़ नहीं है। तो हाई परफॉर्मेंस देखते हैं अभी। हाई परफॉर्मेंस कौन होते हैं? जो मैच विनर कहलाते हैं। जो मैच विनर रहते हैं दोस्तों, अपनी अच्छी पारी खेल के या अच्छी गेंदबाजी करके मैच जिता रहते थे। बट ऑफकोर्स कभी कभार हो सकता है कि अच्छी पारी भी खेली बट मैच नहीं जीता पाए, जैसे सैमजू सैमसन ने शतक लगाया था, मैच नहीं जीता पाए। यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल है मनीष पांडे, दो बार अच्छी बैटिंग की बट मैच नहीं जीता पाए। तो ठीक है दोस्तों, सनराइजर्स की बात करते हैं, शुरुआत करते हैं हाई परफॉर्मेंस की। मनीष पांडे ने दो बार अच्छी बैटिंग की दोस्तों, बट पिछले मैच में पता नहीं क्यों ड्रॉप कर दिया उनको। ठीक है दोस्तों, थोड़ा स्लो खेले बट स्कोर किया था उन्होंने, टच में नजर आए थे, तो मेरे ख्याल से उनको ड्रॉप करना एक गलत डिसीजन है। बट पता नहीं अभी टीम मैनेजमेंट क्या सोच रही है, तो हो सकता है कि कल के मैच में वापस शामिल भी कर ले। तो आगे देखिए दोस्तों, जॉनी बेरिस्टो है जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, कंटिन्यूसली अच्छा परफॉर्म किया है टीम के लिए, 55, 43, 63, मतलब दो हाफ सेंचुरीज भी लगा चुके हैं दोस्तों। तो जॉनी बेरिस्टो काफ़ी अच्छे टच में नजर आ रहे हैं, ये ऑफकोर्स हमारे हॉट पिक्स में एक ऑप्शन हमारे लिए रहेंगे। डेविड वार्नर अभी फॉर्म में है दोस्तों, कप्तान जो है सनराइजर्स के, दो हाफ सेंचुरी, एक हाफ सेंचुरी वो भी लगा चुके हैं, 54, 36, 37, तो इन्होंने भी काफ़ी अच्छी बैटिंग की है। विजय शंकर एक मैच में टच में नजर आए पिछले या पिछले या पिछले मैच में उसके टच में नजर आए थे दोस्तों। उस मैच में उन्होंने ऑलराउंड परफॉर्म किया था, दो विकेट भी चटकाए थे और 28 रन भी बनाए थे उन्होंने, बट ऑफकोर्स मेरे ख्याल से वो भी मैच जिता नहीं पाए थे। अगर गेंदबाजी की बात की जाए तो रशीद खान ऑफकोर्स जो उनके सबसे बढ़िया गेंदबाज है भुवनेश्वर और रशीद खान, तो रशीद खान ने दो बार दो दो विकेट चटकाए, विजय शंकर ने एक बार दो विकेट चटकाए। अभिषेक शर्मा पिछले मैच में आगे आए दोस्तों गेंदबाजी के लिए और उन्होंने भी दो विकेट अच्छे चटकाए थे। खलील अहमद ने चटकाए दोस्तों तीन विकेट। जेसन होल्डर को शामिल नहीं किया जा रहा है, बट उन्होंने भी एक मैच में अच्छी गेंदबाजी किए थे, मेरे ख्याल से दो या तीन विकेट उन्होंने भी चटकाए थे, बट उनको अभी शामिल नहीं किया जा रहा है। और अभी तो जैसे कि विलियमसन शामिल हो चुके हैं टीम में, इस वजह से जेसन होल्डर या फिर जेसन राय, दोनों जेसन को चांस मिलना मुश्किल है। ठीक है दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की बात करते हैं तो दिल्ली कैपिटल्स का परफॉर्मेंस देखा जाए तो बैटिंग में रहेंगे सबसे पहले उनकी ओपनिंग पेयर पृथ्वी शॉ और शिखर धवन, दोनों के दोनों गजब टच में है दोस्तों, अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। तो पृथ्वी शॉ ने एक हाफ सेंचुरी लगाई एक मैच में, बत्तीस रन बनाए दोस्तों, बट फास्ट थे वो, सत्रह बॉल में बत्तीस रन बनाए थे। शिखर धवन सबसे अच्छे टच में नजर आ रहे हैं दिल्ली की तरफ से, 85, 92, 45, काफ़ी अच्छी बैटिंग रही है। दो बार सेंचुरी मिस की है दोस्तों, बट मैं आ, करता हूँ, दुआ करता हूँ कि ज़रूर शतक बना ले अगले मैचेस में। तो पंत रहेंगे दोस्तों, उन्होंने भी एक बार 51 रन बनाए थे। स्टीवन स्मिथ को पिछले मैच में शामिल किया, जिन्होंने अच्छी बैटिंग की दोस्तों। ज़्यादा रन रेट चाहिए ही नहीं था तो वैसे स्लो ही खेले, बट 33 रन 29 बॉल्स में ज़रूरत के हिसाब से खेले और अच्छा बैटिंग रहा था दोस्तों। आ, तो बॉलिंग में देखते हैं क्रिस वोक्स जो पहले तीन मैचेस में शामिल थे, उन्होंने दो बार दो दो विकेट चटकाए। ऑलराउंडर प्लेयर है दोस्तों, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी की, बट पिछले मैच में अनफॉर्चुनेटली उनको ड्रॉप किया गया। आ, थोड़ा सा मेरे लिए सरप्राइजिंग ज़रूर है क्योंकि अच्छे प्लेयर है दोस्तों वोक्स, अगर देखें बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग तो काफ़ी बेटर कर ही रहे हैं, तो उनको ड्रॉप करना मेरे लिए सरप्राइजिंग था। आवेश खान जो सबसे अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं दिल्ली की तरफ से, उन्होंने भी दो तीन दो मतलब तीन मैचेस में अच्छा प्रदर्शन किया है दोस्तों। रबाडा जरूर वापस आए, एक मैच में दो विकेट चटकाए, बट पिछली मैच में कुछ ज़्यादा अच्छा कर नहीं पाए। मिश्रा जी मिश्रा जी को पिछली मैच में फर्स्ट चांस मिला और उन्होंने मौके पे चौका दे मारा दोस्तों, चार विकेट चटका लिए और बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी दोस्तों। और चेपॉक में मिश्रा जी भी हमारे लिए एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों, क्योंकि चेपॉक के ही जो चेन्नई का ही पिच था उस पर उन्होंने चार विकेट चटकाई थी पिछले बार। और ऑफकोर्स देखा जाए तो फर्स्ट इनिंग में अगर गेंदबाजी करते तो स्पिन भी मिल रहा है, तो मिश्रा जी भी अच्छा पिक हो सकते हैं, बट डिपेंड्स ऑन टॉस और कौन पहले बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर रहा है। तो ठीक है दोस्तों, प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं अभी सनराइजर्स और हैदराबाद दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से। सनराइजर्स हैदराबाद में आएंगे सबसे पहले दोस्तों। ज़्यादा चेंजेस या फिर मैं कहूँ कोई भी चेंजेस ज़रूरी नहीं है और एक्सपेक्टेड भी नहीं है। मनीष पांडे के चेंज आ सकते हैं, बट उनकी जगह लेने के लिए भी किसको बिठाएंगे पता नहीं, केदार जाधव को बिठाएंगे तो ये उनके साथ नाइंसाफी होगी, क्योंकि पिछले मैच में उनको चांस मिला ही नहीं, बैटिंग मिली ही नहीं। विजय शंकर को भी बिठा नहीं सकते, शर्मा ने पिछले मैच में अच्छी गेंदबाजी की थी, मेरे ख्याल से उनको भी बिठाना सही नहीं रहेगा। तो सनराइजर्स हैदराबाद की बात करते हैं, प्रोबेबल इलेवन देखते हैं, playing eleven David Warner, Jonny Bairstow रहेंगे जरूर, केन विलियमसन आ गया है तो अभी बैटिंग थोड़ी मजबूत नजर आ रही है दोस्तों। हाँ, विराट सिंह, विराट सिंह एक है जिनकी जगह पे आप मनीष पांडे को वापस ला सकते हैं, क्योंकि अफ-, अ, मनीष पांडे बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों, अच्छी बैटिंग करते हैं, टेक्निकली स्ट्रांग है, तो उनको बिठाना थोड़ी गलती है, बट टीम मैनेजमेंट क्या सोच रही है ये उनको ही पता। केदार जाधव रहेंगे दोस्तों, विजय शंकर रहेंगे, अभिषेक शर्मा, रशीद खान जरूर रहेंगे। उनके जो मेन बॉलर है भुवनेश्वर कुमार, इनको भी जरूर शामिल किया जाएगा। हालांकि अभी तक उनकी तरफ से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं है, बट फिर भी ठीक ठाक ही गेंदबाजी रही है। खलील अहमद जरूर रहेंगे दोस्तों, एक मैच में उन्होंने भी दो या तीन विकेट चटकाए थे। सिद्धार्थ कौल को भी शायद से एक वापस चांस मिल सकता है। पिछले मैच में इतनी अच्छी गेंदबाजी रही नहीं उनकी, बट चांस तो बनता है दोस्तों, और एक चांस मिल सकता है, क्योंकि अभी नटराजन भी उनके पास अवेलेबल नहीं है, तो थम्पी या फिर कौल में से मेरे ख्याल से मैं भी कौल के साथ ही जाना पसंद करूंगा। अ, दिल्ली कैपिटल्स के प्रोबेबल इलेवन की बात करते हैं दोस्तों, इसमें तो मुझे लगता ही नहीं कोई चेंज एक्सपेक्टेड है। शिखर धवन रहेंगे, पृथ्वी शॉ रहेंगे, स्टीवन स्मिथ जरूर शामिल रहेंगे, ऋषभ पंत, मार्कस स्टोइनिस भी फॉर्म में नजर आए दोस्तों, वापस फॉर्म में नजर आए। पिछले मैच में बॉलिंग में भी विकेट चटकाया था और बैटिंग में भी अच्छे रन स्कोर किए थे उन्होंने। ललित यादव भी रहेंगे, शिमरॉन हेटमायर को शामिल किया गया पिछले मैच में वापस, और पिछले मैच में चांस तो मिला नहीं शायद से उनको, अ, तो वो भी शामिल रहेंगे। अश्विन रहेंगे दोस्तों, अमित मिश्रा वापस शामिल जरूर रहेंगे, कगिसो रबाडा और आवेश खान, ये रहेगी दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से प्रोबेबल इलेवन। अभी हॉट पिक्स की बात करते हैं, दोनों टीम्स की तरफ से कौन रहेगा हॉट पिक्स में, तो जरूर किसी की बात की जाए तो शिखर धवन, पृथ्वी शॉ ओपनिंग पेयर जो है मैं उनको जरूर शामिल करूंगा। अमित मिश्रा, आवेश खान, ऋषभ पंत और मार्कस स्टोइनिस, तो ये रहेंगे मेरी दिल्ली कैपिटल की तरफ से हॉट पिक दोस्तों। अगर हैदराबाद की बात की जाए तो ऑफकोर्स जैसे पृथ्वी शॉ और शिखर धवन एक बेस्ट ओपनिंग पेयर नजर आ रहा है, वैसे ही डेविड वार्नर और जॉनी बेयरस्टो ये भी एक बेस्ट ओपनिंग पेयर है दोस्तों, दोनों को जरूर शामिल करना बनता है। विजय शंकर रहेंगे, विलियमसन को भी हम शामिल कर लेंगे अभी टीम में और हॉट पिक्स में, और रशीद खान। देखिए दोस्तों, ऑफकोर्स पॉइंट का इशू आता है तो थोड़े बहुत चेंजेस एक्सपेक्टेड होते हैं टीम्स में, क्योंकि किसी को बिठाना पड़ता है, किसी बड़े प्लेयर को छोड़ के कोई दो छोटे प्लेयर भी एडजस्ट करने पड़ते हैं पॉइंट्स के वजह से, तो हो सकता है कि हॉट पिक्स में से भी किसी को हम ड्रॉप करें। बट मैं जो चार बेस्ट प्लेयर है मेरे दोनों टीम्स के दोनों ओपनर्स, उन पर ज़रूर दाव लगाऊंगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ड्रीम इलेवन का जो हमारा विनिंग कॉम्बिनेशन है उसको क्रिएट करते हैं। तो ड्रीम इलेवन विनिंग कॉम्बिनेशन, तो दोस्तों उस पर स्विच करना होगा, इस वजह से मैं स्विच कर रहा हूँ ड्रीम इलेवन के ऐप पे।
जैसे कि हर वीडियो में बताता हूँ मैं आपको कि आप टीम किसी भी और ऐप पे भी ट्राई कर सकते हैं, किसी भी फैंटेसी ऐप पे ट्राई कर सकते हैं। और फिर से एक बार बता दूं दोस्तों, देखिए इस ये जो पहला मैच है आज का सी एस के वर्सेस बैंगलोर, आ, इसका वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, आपको चैनल पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा दोस्तों, तो आप देख सकते हैं उस वीडियो की भी। और प्रेडिक्शंस, एनालिसिस और टीम्स में मैंने तीन चार टीम्स दी है दोस्तों, काफ़ी बेटर टीम से। इस टीम का दिक्कत है दोस्तों कि रिस्क लेना बनता है, मैंने रिस्क भी उठाई है, आप देख सकते हैं, और थोड़ा सा मेरे ख्याल से आपको मदद मिल जाएगी उससे। अभी हम बात करें इस में टीम के बारे में जो कि सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स की, तो मैं ओपन कर लेता हूँ इस टीम मैच को दोस्तों। तो मुझे क्रिएट करना है टीम, तो मैं क्रिएट टीम पे क्लिक कर रहा हूँ। आप भी देखिए, जैसे आपको पता ही है विकेट कीपर, बैट्समैन, ऑलराउंडर और बॉलर, इनका एक कॉम्बिनेशन, एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन हमें क्रिएट करना पड़ेगा दोस्तों, जो कि एक बैलेंस कॉम्बिनेशन रहे और हमारे लिए विनिंग कॉम्बिनेशन साबित हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं विकेट कीपर से। तो विकेट कीपर में आएंगे जॉनी बेरिस्टो, ऋषभ पंत को भी मैं अभी शामिल कर रहा हूँ दोस्तों। बैटिंग में वार्नर रहेंगे, धवन रहेंगे, विलियमसन को शामिल कर सकते हैं हम, शॉ के साथ ज़रूर जाऊँगा मैं, आगे मैं किसी और को शामिल नहीं कर रहा हूँ अभी। ऑलराउंडर में जाते होल्डर को शामिल नहीं किया जा रहा है, स्टोइनिस को शामिल किया जा रहा है, ज़रूर मैं उनको पिक कर लूँगा। आगे देखिए अभिषेक शर्मा, ललित यादव, वोक्स को भी शामिल नहीं किया जा रहा है, अगर शामिल करते तो मैं उनको पिक कर लूँगा दोस्तों। शंकर को हम ट्राई कर सकते हैं। और बैट बॉलिंग में देखिए अभी फिर से दिक्कत ये है कि कल जो टॉस होगा ना दोस्तों, उसके बाद थोड़े से चेंजेस कर सकते हैं। रशीद खान को मैं शामिल करूंगा, रबाडा को शामिल करूंगा, बट अगर दोनों को शामिल करता हूं तो पॉइंट्स देखिए दोस्तों सिक्स पॉइंट फाइव पॉइंट्स बचते हैं। तो इसी वजह से मैं अभी रबाडा के साथ नहीं जा रहा हूँ, रशीद खान के साथ भी मैं नहीं जा सकता क्योंकि पॉइंट्स बहुत कम है दोस्तों। तो सबसे पहले जिनको मैं ड्रॉप नहीं करना चाहता उनको पहले लूंगा मैं, जो रहेंगे मेरे लिए कहा गए आवेश खान। देखिए इनके भी पॉइंट्स बढ़ गए एट से एट पॉइंट फाइव, वाह गुड, तो उनको ज़रूर शामिल कर लेंगे दोस्तों। अभी मेरे पास ओनली सिक्सटीन पॉइंट फाइव पॉइंट्स बचे हैं, तो मुझे एक एट पॉइंट फाइव का प्लेयर लेना पड़ेगा और एक एट पॉइंट्स का प्लेयर लेना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आते हैं कुछ चेंजेस एक्सपेक्टेड है दोस्तों। मैं विलियमसन को हटा रहा हूँ, यहाँ पे पॉइंट्स का दिक्कत हो रहा है दोस्तों, ऑफकोर्स मैं विलियमसन को हटाना नहीं चाहता हूँ, बट पॉइंट्स की वजह से मैं उनको हटा रहा हूँ। यहाँ पे मुझे अच्छे गेंदबाज ज़्यादा चाहिए, तो यहाँ पे मैं लेकर आऊँगा अभी रशीद खान को अंदर लेके आऊँगा, ठीक है। मिश्रा जी को हम शामिल कर सकते हैं। अभी फिर से देखिए, यही मैं आपको बता रहा था दोस्तों कि पॉइंट्स का काफ़ी दिक्कत होने वाला है इस मैच में। रशीद खान को शामिल नहीं कर सकते, तो अभी तीसरे मेरे रहेंगे खलील अहमद, और, और मैं शामिल कर सकता हूँ रबाड़ा की जगह भुवनेश्वर के साथ भी हम जा सकते हैं। चेपॉक का पीछे भुवनेश्वर काम आ जाएंगे, बट रबाड़ा के साथ चलते हैं। तो चार गेंदबाज मैंने सिलेक्ट कर लिए, दो ऑलराउंडर रखे, बैट्समैन तीन रखे और दो विकेट कीपर रखे। तो टीम रिव्यू करते हैं दोस्तों।
तो रशीद खान यहाँ पे नहीं मिल रहे आ, तो आप अगर रशीद खान चाहते हैं तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ कैसे ट्राई कर सकते हैं आप। तो देखिए यहाँ पे रहेंगे जॉनी बेयरस्टो और ऋषभ पंत, दोनों कीपर को मैंने शामिल किया है। वार्नर रहेंगे, पृथ्वी शॉ रहेंगे, शिखर धवन, तीन बैट्समैन मेरे पक्के बैट्समैन रहेंगे और तीनों को मैं हर टीम में शामिल जरूर करूंगा। विजय शंकर और स्टोइनिस को मैंने शामिल कर लिया है दोस्तों। स्टोइनिस और विजय शंकर देखिए दोनों धीमी गति से गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो जो चेन्नई का पीछे उस पर काम भी आ सके, विकेट टेकिंग साबित हो सकते। तो खलील अहमद, रबाडा, आवे आवेश खान और अमित मिश्रा, ये मेरे चार गेंदबाज बन जाते हैं। अभी इसमें दिक्कत है कि जो अमित मिश्रा है, मिश्रा जी जो है, अगर उनकी बल्लेबाज सॉरी गेंदबाजी सेकंड आती, मतलब सेकंड इनिंग में आती है, तो मैं मिश्रा जी के साथ नहीं जाऊंगा क्योंकि चेन्नई में ड्यू फैक्टर है, तो रिस्ट स्पिनर है दोस्तों, इनको दिक्कत हो सकती है गेंदबाजी में। तो बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अभी कि सपोज डीसी की बॉलिंग है तो मैं इनको शामिल कर लिया हूँ। तो ठीक है, कंटिन्यू करते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जो हमारे सबसे अच्छे ऑप्शन है, Shikhar Dhawan, Jonny Bairstow, David Warner, Prithvi Shaw मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए साथ नहीं जाऊंगा, और रहेंगे मेरे मार्कस स्टोइनिस जो कि ऑलराउंड परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये चार सबसे अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए चांसेस दोस्तों। अगर आप ऋषभ पंत में दाव लगाना चाहते हैं या फिर पृथ्वी शॉ पे लगाना चाहते हैं तो सेफ यही रहेगा, अच्छा यही रहेगा कि आप वाइस कैप्टन के लिए लगाए। ऋषभ पंत के साथ जा सकते हैं आप वाइस कैप्टन के लिए, बट शॉ के साथ मोस्टली मत जाइए दोस्तों। आ, उनके साथ थोड़ा सा एग्रेसिवनेस का भी प्रॉब्लम है और थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, वो बड़े रन करते भी है तो अपना विकेट एकदम सिंपल गेंद पे या फिर थोड़ा इनएक्सपीरियंस है दोस्तों, ऐसा मैं कहना चाहता हूँ, तो उन पे ज़्यादा दाव मत लगाइए। तो ठीक है, मेरे सबसे better captain vice captain option रहेंगे ऋषभ, शिखर धवन और डेविड वार्नर। ये सबसे अच्छा पेयर है दोस्तों कैप्टन के लिए, या फिर आप उल्टा भी कर सकते हैं वार्नर और धवन वाइस कैप्टन। तो मैं ये सबसे अच्छा मेरे ख्याल से रहेगा। और एक दूसरा रहेगा वार्नर की जगह आप बेरिस्टो पे दाव लगा सकते हो वाइस कैप्टन के लिए, या फिर बेरिस्टो धवन के साथ। धवन को आप जरूर ट्राई कर सकते हैं, अच्छी टच में है दोस्तों, तो उनको ट्राई करना बनता भी है। ठीक है, तो ये रहेंगे। देन आप ट्राई कर सकते हैं जॉनी बेरिस्टो और मार्कस स्टोइनिस, या फिर वार्नर और मार्कस स्टोइनिस, इनको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ओपनिंग पेयर को भी ट्राई कर सकते हैं इनके, बट थोड़ा ज़्यादा रिस्की हो सकता है वार्नर और बेरिस्टो, क्योंकि दिल्ली का बॉलिंग अच्छा है दोस्तों। मुझे नहीं लगता कि ओपनिंग पेयर ज़्यादा बहुत देर तक चलेगी या फिर सौ दो सौ रन बनाएगी, बट ऑफकोर्स ये ऑप्शन भी आप ट्राई कर सकते हैं, ये भी अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। तो सबसे बेटर जो ऑप्शन मैंने आपको दिखाया धवन वार्नर के लिए, क्योंकि मेरे ख्याल से तो दोनों अच्छा खेलने वाले हैं दोस्तों। तो ठीक है, ये एक टीम बन जाती है दोस्तों जिसमें विलियमसन नहीं थे, अब मैं विलियमसन को लेना ट्राई करूंगा। मैं यहाँ पे पंत को ड्रॉप कर रहा हूँ, धवन रहेंगे, विलियमसन रहेंगे, यहाँ पे मेरे साथ पृथ्वी शॉ भी वापस रहेंगे, ज़रूर रहेंगे। विराट सिंह, केदार जाधव, इनको मैं शामिल नहीं कर रहा हूँ। अभी मैं गेंदबाजों में जाता हूँ, रशीद खान को पहले ले लेता हूँ, आवेश खान को भी मैं ज़रूर लूँगा।
ठीक है, अश्विन के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ, मिश्रा जी के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम और के साथ जा सकते हैं जो कि है खलील अहमद, उनके साथ जा सकते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट्स बचे। स्टोइनिस के साथ जा सकता हूँ, विजय शंकर के साथ जा सकता हूँ, ललित यादव और शर्मा ज़रूरत नहीं है। बैटिंग में आते चलिए एट पॉइंट फाइव में कोई बैटमैन बैट्समैन ओके स्मिथ भी मुझे एट पॉइंट फाइव में नहीं मिल रहे। हेटमायर पे मैं चांस नहीं लूँगा, रहाणे को खेलने नहीं मिल रहा है ज़्यादा वो, और विराट सिंह नहीं, मैं चांस नहीं लूँगा। तो एट पॉइंट फाइव में और एक प्लेयर हमें चाहिए दोस्तों, जो कि ठीक है थोड़ा और चेंज कर लेते, चलिए थोड़ा और चेंज कर लेते हैं फिर मैं ओके एट पॉइंट फाइव में फिर से मिश्रा जी पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। अगर पहली गेंदबाजी आती है उनकी तो दो स्पिनर आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। चलिए एट पॉइंट फाइव में फिर मेरे लिए भुवनेश्वर कुमार एक बेटर ऑप्शन रहेंगे। फिर से मैं यहाँ पे चार बॉलर्स के साथ जा रहा हूँ क्योंकि चेन्नई का पिच है। अगर चाहे तो आप यहाँ से अभिषेक शर्मा को भी ले सकते हैं, ललित यादव भी ले सकते हैं, बट मेरे ख्याल से जो बेटर ऑप्शन है वो हमारे लिए रहेंगे आ, हमारे भुवनेश्वर कुमार। तो ये रहेगी दोस्तों दूसरी टीम। और कुछ चेंजेस अगर करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं, बट मेरे लिए तो ये बेस्ट टीम रहेगी दोस्तों। तो इसमें रहेंगे जॉनी बेरिस्टो, ऋषभ पंत को मैंने ड्रॉप किया है, विलियमसन यहाँ पे शामिल होके देखिए यहाँ पे इन कौन हुआ, विलियमसन, ठीक है। यहाँ पे और इन कौन हो रहे, रशीद खान। तो दो बड़े प्लेयर इन हुए हैं दोस्तों, एक बड़े प्लेयर को मैंने छोड़ा है, आ, तो दो बड़े प्लेयर इन हो गए मेरे लिए, ठीक है। यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार इन हो रहे, रबाडा को भी मैंने इसमें इस टीम में नहीं लिया है, तो ये और आवेश खान, खलील अहमद तो दोनों शामिल थे ही, स्टोइनिस भी शामिल थे, वार्नर शामिल थे, शॉ थे, धवन थे, बेरिस्टो थे। तो ये तीन चेंजेस मैंने इस टीम में कर लिया है। अभी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आप ज़रूर विलियमसन पे एज ए वाइस कैप्टन दाव लगा सकते हैं, आप शिखर धवन को कैप्टन बना सकते हैं या फिर बेरिस्टो को कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं, आप ये दाव ज़रूर लगा सकते हैं। केन विलियमसन पे भी आप वाइस कैप्टन के लिए जा सकते हैं दोस्तों। तो ठीक है, ये सेम टीम सेव कर लेता हूँ मैं। अभी और एक जो मैं कॉम्बिनेशन आपको करके दिखाता हूँ, हर बार की तरह तीसरा कॉम्बिनेशन ज़रूर क्रिएट करेंगे। तो फिर से बेरिस्टो के साथ मैं ज़रूर जाऊंगा, बेरिस्टो को मैं ड्रॉप नहीं करूंगा। आगे जाएंगे धवन और वार्नर को भी ड्रॉप करना नहीं बनता है दोस्तों। स्मिथ के साथ इस टीम में जा सकते हैं हम, विलियमसन को मैं शामिल नहीं कर रहा हूँ अभी, और पृथ्वी शॉ भी ज़रूर रख सकते हैं हम, ठीक है। स्टोइनिस रहेंगे, देन विजय शंकर को शामिल कर सकते हैं। अक्षर पटेल भी सर दोस्तों कोरोना निगेटिव आ चुके हैं, बट उनके खेलने का अभी तक कोई न्यूज़ नहीं है कि वो दिल्ली के इसमें शामिल हो गए नहीं, या मुझे कुछ आइडिया नहीं है अभी तक, इसका पता नहीं चला, इस वजह से मैं उनके साथ नहीं जाऊंगा कल के मैच के लिए, और मुझे नहीं लगता कि तुरंत को शामिल भी किया जाएगा। तो यहाँ पे जाते हैं दोस्तों, जाएंगे हम रबाडा के साथ जाएंगे, देन आवेश खान वापस जाएंगे, खलील अहमद के साथ जाएंगे, सॉरी खलील अहमद के साथ जाएंगे, आ गए खलील अहमद।
मुझे नहीं मिल रहे। नॉर्जे को भी शामिल किया जा सकता है बट मुझे नहीं लगता कि चेंजेस करने वाले हैं। तो नाइन पॉइंट्स में देखिए अभी हमारे पास वापस ऑप्शन बनते हैं नाइन पॉइंट्स में। मनीष पांडे अगर आते हैं तो मनीष पांडे को शामिल कर लीजिए, या फिर आप जा सकते हैं केन विलियमसन के साथ। यहाँ पे भी मैंने पंत पे दाव नहीं लगाया दोस्तों। तो ठीक है, ये रहती है मेरी टीम जिसमें कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, वाइस कैप्टन के लिए आप स्मिथ को ट्राई कर सकते हैं वापस। कैप्टन के लिए तो जो बेटर ऑप्शन है मैंने आपको बता दिए ही है। तो ठीक है, ज़्यादा चेंजेस नहीं है, दो दो तीन तीन चेंजेस हर टीम में मैं ज़रूर करता हूँ दोस्तों, क्योंकि एक ना एक तो आ जाती है। यहाँ पे देखिए स्मिथ इन हो गए मेरे लिए, वापस विलियमसन इन हो गए, देन विजय शंकर और स्टोइनिस को मैंने रखा ही है, और यहाँ पे वापस रबाडा इन हो गए। तो यहाँ पे देखिए गेंदबाज तीन ही लिया है मैंने और बैट्समैन पाँच कर दिए। तो ये थोड़ा बैटिंग फ्रेंडली एक टीम बना, क्योंकि बाकी दोनों जो टीम्स थे वो बॉलिंग फ्रेंडली रहे थे। तो ठीक है, इसको टीम को मैं सेव कर लिया हूँ। ओके, कैप्टन सिलेक्ट करना बाकी है, तो इसके लिए मैं जा सकता हूँ धवन या फिर वार्नर। चलिए वार्नर के साथ मैं जा सकता हूँ। जो कीपिंग है आ, शायद से बेरिस्टो ही कर रहे हैं राइट, सनराइजर्स की तरफ से, क्योंकि दोस्तों कीपर भी होता है ना, उसको कैचेस अच्छे मिल जाते हैं, तो उस पर भी हम देख सकते हैं, क्योंकि कैचेस भी जो लेता है ना दोस्तों आ, उसको पॉइंट्स मिल जाते हैं। तो कैप्टन अगर है हमारा तो आठ की जगह सोलह पॉइंट्स मिल जाते हैं, तो इनके साथ भी हम ज़रूर इसके वजह से जा सकते हैं, ये भी एक आ, फैक्टर बन जाता है। तो ठीक है दोस्तों, I hope ये भी आपके लिए अच्छे कॉम्बिनेशन साबित हो और आप कुछ ना कुछ विनिंग ज़रूर करें। ऑल द बेस्ट आपके लिए दोस्तों। जैसे मैंने पहले बनाया कल, आज जो है डबल हेडर है, दोनों वीडियो मैंने अपलोड किए है, ज़रूर प्लीज़ वॉच कर लीजिए दोनों वीडियो। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, thank you.